किसान साथियों नमस्कार, स्वागत करता हूं आपका Haryana Dairy farming आपके अपने चैनल में। और आज हम बात करने जा रहे हैं कि क्या ग्वार के रेट आगामी आने वाले समय में बढ़ेगा या घटेगा। जो ग्वार के रेट बारह तेरह हज़ार रुपये इस बार पहुंचा था, तो क्या वही रेट दोबारा आने की संभावना है? वो रेट दोबारा से होगा या नहीं होगा, उसके ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि एक बार इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आपका एक जो लाइक है वो एक बहुत बड़ी उपलब्धि होती है, बहुत बड़ा जो एक इस वीडियो को ग्रो करने का एक कारण होता है। जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का काम करें। साथियों, मैं बात करने जा रहा हूँ अब की बार जो रेट बढ़ा था बारह तेरह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल ग्वार हुआ था, मुझे नहीं लगता कि इस बार वो होगा। और ये बड़ा स्पष्ट है, क्लियर है कि इस बार हरियाणा, राजस्थान, पंजाब और जहाँ पूरे भारत में कहीं की बारिश हुई है, अच्छी बारिश हुई है, लेकिन मैं जहाँ खड़ा हूँ वहाँ बारिश केवल आज से मात्र पंद्रह दिन पहले हुई थी। लेकिन उस टाइम जो है बारिश होने की वजह से ग्वार की बिजाई हो गई है। उसके बाद सिर्फ पाँच चार दिन पहले हल्की बारिश, जिसको नमी, एक ज़मीन की नमी मात्र बारिश हुई थी, अंगल दो अंगल, यानी कि बहुत कम सेंटीमीटर हम कह सकते हैं उसको, वही बारिश हुई थी। और बाकी के अन्य क्षेत्र जो है, मैं हरियाणा की हिसार डिस्ट्रिक्ट के आदमपुर हलके के सदलपुर गांव से बात कर रहा हूँ। ये जो खेत है वो मेरा खुद का खेत है और वहाँ से मैं आपको ग्वार की फसल दिखा रहा हूँ और अपने खुद के खेत की ग्वार की फसल है ये। हालांकि फसल बहुत अच्छी है। मेरे दो एकड़ में ग्वार, बाकी चार एकड़ में नरमा और बाकी जो आप देख रहे हो ज्वार वगैरह, ये फसलें यहाँ यहाँ पर हैं। और जो ग्वार के रेट ना बढ़ने के कारण अब की बार जो बारिश अच्छी राजस्थान बेल्ट के अंदर बात करें तो अच्छी बारिश राजस्थान बेल्ट में एक अच्छी हरियाली बताई जा रही है। हरियाणा में बात करें तो नरमे को छोड़ कर के ग्वार की बिजाई भी एक अच्छी हुई है। और ओवरऑल बात करें हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, गुजरात, जहाँ जहाँ की पूरे भारत की, वहाँ अब की बार ज़रूरत के अनुसार फसल बीजने के टाइम पर, ग्वार बीजने के टाइम के ऊपर बारिश हुई है। तो जो ग्वार की बिजाई है वो कहीं कहीं अच्छी हुई है। तो ग्वार पहले से किसानों के पास था या व्यापारी आड़तियों के पास ऑलरेडी पहले से कई सालों का स्टॉक जो है वो खपत नहीं हुआ है और वो स्टॉक अभी भी एज it is भरपूर मात्रा में पड़ा है। और इस अगले दो महीनों में यूँ कहें कि केवल साठ दिन में ग्वार की फसल जो है वो पक करके तैयार हो जाएगी। इतना पीरियड होता है, तीन तीन महीने का अप्रोक्सीमेट का पीरियड ग्वार का होता है। ढाई से तीन महीने में ग्वार जो है वो आ जाता है। लास्ट आप तीन महीने मान कर चलो, तो मैं ये मान कर चलता हूँ कि ये जो ग्वार की फसल है वो साठ से सत्तर दिन में तैयार होकर के निकल जाएगी। तो इस हिसाब से यही कहना उचित रहेगा कि ग्वार का जो भाव है वो बढ़ने के चांस नहीं है। अब मात्र पाँच हज़ार अप्रोक्सीमेट बावन सौ, इक्यावन सौ, उनचास, अड़तालीस सौ से लेकर के बावन सौ, तिरपन सौ रुपये तक का भाव है। अप्रोक्सीमेट पूरा आज की तारीख का जो भाव है वो पाँच हज़ार रुपये है। और इससे मुझे लगता है कि हज़ार पाँच सौ रुपये का फ़र्क तो पड़ सकता है, लेकिन बारह तेरह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल वाला भाव नहीं रहेगा। यही सबसे बड़ा कारण है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर आपको ये जो जो मैंने बताया है वो अगर स्टिक लगा है, इन्फॉर्मेशन सही लगी है जो मेरे हिसाब से थी, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर करने का काम करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Thank you.